I want to thank StudyIQ.
I would like to thank StudyIQ team.
Big round of applause to the team, management and staff of StudyIQ.
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों भारत के पर्सपेक्टिव से एक बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुआ है। जैसा कि आप सबको पता है, हम आज के डेट में इलेक्ट्रॉनिक्स की काफ़ी चर्चा करते हैं क्योंकि डिजिटल का ज़माना है और उसमें इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम इस्तेमाल किए जाते हैं। अब जरूरी ये हो जाता है कि वो मिनरल्स जिसका इस्तेमाल इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स बनाने में होता है वो ज़्यादा से ज़्यादा हमारे पास हो। तो हुआ क्या है कि जो आईआईटी के रिसर्चर्स हैं उन्होंने Sutlej नदी का जो मिट्टी होता है, Sutlej नदी के नीचे जो मिट्टी होती है उसमें Tantalum को फाउंड किया है। Tantalum मैं आपको बता दूं ये एक Rare Metal है। अब इसको कंफ्यूज मत कर लेना रेयर अर्थ मिनरल्स के साथ, वो अलग होता है, वो मैं आपको वीडियो में इसमें एक्सप्लेन करूंगा। लेकिन ये आप खबर देख सकते हो, IIT Ropar researchers discover rare metal in Sutlej. तो इसी को हम डिटेल से जानेंगे एग्जैक्टली है क्या, एक एक चीज मैं आपको बताऊंगा, काफी कुछ आपको जानने को मिलेगा। लेकिन उससे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज देखिए, आप में से जो भी लोग यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, मैं आपको बता दूं एक बड़ी अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि जो भी लोग यूपीएससी की तैयारी करते हैं उनके पास एक मौका आता है, 3-4 साल में एक बार इस तरह के नोटिफिकेशन आता है इंटेलिजेंस ब्यूरो का, आईबीएसीआईओ। काफी अच्छी सैलरी होती है, एक बड़ा अपॉर्चुनिटी होता है, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि सभी लोग यूपीएससी के अंदर सिलेक्शन पा पाएंगे। तो यहां पर आप देख सकते हो कि ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ नवंबर से हमारा जो बैच है दोस्तों वो स्टार्ट हो रहा है, क्योंकि अभी ये नोटिफिकेशन आया, आपके पास एम्पल अमाउंट ऑफ टाइम है, तो ये तैयारी आप कर सकते हैं ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ नवंबर से StudyIQ के साथ। आपको सिर्फ यूज करना है कोड ANKITLIVE, ये कोड इस्तेमाल करके आपको मैक्सिमम discount मिलेगा और सिर्फ थ्री ट्रिपल नाइन में आप इसको ले पाएंगे। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए, आप सबको पता होगा आईआईटी रोपड़ के बारे में, जो कि पंजाब में है। अब पंजाब से ही Sutlej River गुजरती है, आप सबको पता होगा। इंडस रिवर सिस्टम आप देखोगे, इंडस, झेलम, चेनाब, रवि, ब्यास, Sutlej. तो ये Sutlej River जो कि तिब्बत से, चाइना से स्टार्ट होता है, एक बड़ा आपको एरिया यहां से देखने को मिलता है। वो नदी भारत के पंजाब से गुजरते हुए फाइनली पाकिस्तान की तरफ जाती है, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो वहां के जो आईआईटी रिसर्चर्स हैं वो क्या कर रहे थे, इस नदी के अंदर कुछ रिसर्च करने की कोशिश कर रहे थे। मतलब उसकी जो मिट्टी वगैरह है, जैसे कि मान लो अर्थक्वेक आया, अर्थक्वेक की वजह से उसका मिट्टी का क्या रिएक्शन होगा, क्या चीजें हो सकती हैं, तो वो सारी चीजें स्टडी कर रहे थे। और अचानक से, और यही अक्सर होता है कि हम स्टडी कुछ और करते हैं और कुछ और चीजें हमें फाउंड हो जाती हैं। तो जब इसके बारे में रिसर्च किया जा रहा था तो आईआईटी के जो रिसर्चर्स हैं रोपड़ के, जो कि हेड किया जा रहा था एक टीम के द्वारा, आप देख सकते हो बाय डॉक्टर रेशमी सेबेस्टियन के द्वारा, उन्होंने यहां पर यह पाया कि उसके मिट्टी में Rare Metal है जिसका नाम है Tantalum. और ये Tantalum का जो डिस्कवरी हुआ है, फाउंड किया गया है, ये सिर्फ पंजाब के लिए नहीं बल्कि पूरे भारत के लिए काफी लाभदायक साबित हो सकता है, क्योंकि जैसा मैं आपको स्टार्टिंग में कह रहा था कि इलेक्ट्रॉनिक्स और सेमीकंडक्टर्स में इसका बड़े स्तर पर इस्तेमाल किया जाता है। अब आप में से कई लोग सोच रहे होंगे कि ये Tantalum क्या है एग्जैक्टली। Tantalum मैं आपको बता दूं एक Rare Metal है। अब चलो थोड़ा सा समझ लेते हैं रेयर मेटल्स के बारे में। ये पीरियोडिक टेबल तो आप सबने देखा होगा, पढ़ा होगा, आप में से कई लोगों को पूरा याद भी होगा, लेकिन अक्सर हम क्या किसकी चर्चा करते हैं, हम बात करते हैं रेयर अर्थ मिनरल्स के बारे में, जो कि आपको देख सकते हो ये जो एटॉमिक नंबर 58 है यहां से लेकर 71 तक, और उसके बाद यहां पर 21, 39 और 57, ये आपका जो 17 रेयर अर्थ मिनरल्स हैं वो आपको देखने को मिलता है। लेकिन रेयर मेटल्स क्या होते हैं? देखो, rare metals are collection of metallic elements that are used in emerging technologies. जो इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स हैं, जो आजकल की जो टेक्नोलॉजीज उभर के सामने आ रही हैं, उसको बनाने में एज अ मेटलिक एलिमेंट के तौर पर इसका इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन ध्यान रखिएगा, रेयर अर्थ जो एलिमेंट्स हैं, ये जो चीजें हैं, उससे ये काफी फिजिकली और केमिकली ये डिफरेंट होते हैं। तो हाँ, इसमें से कुछ रेयर अर्थ रेयर मेटल्स आप देख रहे हो, नायोबियम है, Tantalum है, कोबाल्ट है, इंडियम है, ये सब आपको देखने को मिलेगा। और इसमें सबसे अबंडेंट अगर हम देखें वो है आपका सीरियम, ठीक है। अब हम Tantalum की बात करें तो यहां पर आप देख सकते हो इसका एटॉमिक नंबर है 73। हम इसकी चर्चा कर रहे हैं, Tantalum जिसका एटॉमिक नंबर 73 है। एंड इसके क्या क्या चीजें हैं, देखो इसका अगर आप फिजिकल प्रॉपर्टीज देखोगे तो ये ग्रे कलर का होता है। यहां पर आप देख सकते हो ये ग्रे होता है, काफी सॉलिड होता है, काफी हैवी भी होता है, ऐसा बताया जा रहा है, हार्ड होता है actually. And it is one of the most corrosion resistant metals in use today. अब देखो इसका एग्जांपल समझिए, मान लीजिए कोई लोहा है, ठीक है, अगर उसकी कोटिंग नहीं हुई है उसके ऊपर कोई कोई भी, और कोटिंग हुई भी है तो धीरे धीरे उसमें जंग लगने लगती है, इजंट it. तो वो सारे कई ऐसे मेटल्स होते हैं जिसमें धीरे धीरे जंग लगने लगती हैं। लेकिन खास बात Tantalum का यही बताया जाता है कि it is one of the most corrosion resistant, मतलब आपको इसमें एक तरह से जो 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 जंग वगैरह चीजें हैं, जो कोरोजन है, वो देखने को नहीं मिलता। बेसिकली बताया जाता है कि जब ये एयर के संपर्क में आता है, ये Tantalum जब एयर के संपर्क में आता है तो इसके सतह पर एक लेयर जम जाता है, एक लेयर फॉर्म हो जाता है, और ये लेयर इतना सॉलिड होता है कि आ, किसी भी प्रकार का रिएक्शंस वगैरह इसका एयर के साथ नहीं होगा, कोई आ, अगर आप एसिड वगैरह डाल दोगे तो उससे भी नहीं होगा। तो काफी कोअर्जन रेसिस्टेंट होता है वो। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। इनफैक्ट अगर ये प्योर फॉर्म में देखो, Tantalum का जो प्योर फॉर्म होता है ये काफी डक्टाइल होता है। डक्टाइल का मतलब है कि आप इसको स्ट्रेच कर सकते हो और, और, और एक आप इसको वायर में बना सकते हो, जो वायर होता है। एंड आप इसका जो थ्रेड होता है ना, विदाउट ब्रेकिंग आप आसानी से ये सारी चीजें कर पाओगे। मतलब मजबूत भी होता है और साथ ही साथ डक्टाइल भी होता है इन इट्स प्योर फॉर्म। और इसके साथ साथ आप देख सकते हो ये भी बताया जाता है कि बिलो 150 डिग्री सेल्सियस में it is almost completely immune to chemical attack. किसी भी प्रकार का केमिकल अटैक नहीं हो सकता। अगर कोई केमिकल इसके ऊपर रिएक्ट करेगा तो वो सिर्फ और सिर्फ ये आप देख सकते हो हाइड्रोफ्लोरिक एसिड हो गया, या फिर एसेस एसिडिक सोल्यूशन जिसमें फ्लोराइड आयन या फिर फ्री सल्फर ट्राइऑक्साइड। अगर ये कुछ चीजें हैं तभी ये रिएक्ट करेगा, अदरवाइज ये रिएक्ट नहीं करेगा। काफी सॉलिड मेटल है एंड इसीलिए आप देखोगे तो जो Tantalum है इसका हाई मेल्टिंग पॉइंट आपको देखने को मिलता है, मतलब आ, काफी ज्यादा आपको इसमें आ, जो गर्म है वो करना पड़ता है। हम किसी देखते हैं ना, जो जैसे वाटर हो गया, बॉइलिंग पॉइंट के पॉइंट की हम बात करते हैं तो 100 डिग्री सेल्सियस उसके ऊपर वो बॉयल होने लगता है। तो वैसे यहाँ इसका मेल्टिंग पॉइंट आप देखोगे तो ये आपका काफी हाई है। और टंगस्टन हो गया, रेनियम हो गया, यही दो ऐसे हैं जिसका इससे ज्यादा आपको मेल्टिंग पॉइंट देखने को मिलेगा, तो काफी इंपॉर्टेंट है। अगेन ये डिस्कवर्ड कब किया गया था सबसे पहली बार? वैसे तो अभी हमने देखा ये Sutlej के जो मिट्टी होती है उसमें पाया गया है, लेकिन सबसे पहली बार मैं आपको बता दूं कि स्वीडन में एक केमिस्ट थे, स्वीडिश केमिस्ट, ठीक है, 1802 में आ, आ, इनका नाम है एक्चुअली एंडरस गुस्ताफ एकेनबर्ग, उनके द्वारा स्वीडन में एक जगह है येट येटरबी, ठीक है, अगेन मैं आपको दिखाता हूं, ये स्वीडन आप देख सकते हो यहाँ पर, और यहाँ पे आप देखोगे इसकी जो कैपिटल है स्टॉकहोम, स्टॉकहोम के जस्ट पास में राइट साइड में आप देख सकते हो ये स्टॉकहोम है, उसके जस्ट पास में ये आइलैंड है येटरबी, वहां पर बेसिकली ये फाउंड किया गया था। एंड इनिशियली क्या है कि जो एकेनबर्ग है उनको लगा कि एक तरह का नायोबियम जैसा ही है, only different form of niobium है, और नायोबियम मैं आपको बता दूं ये Tantalum से काफी करीब होता है, तो ऐसा लग रहा था कि ये नायोबियम ही होगा एक तरह से। लेकिन फाइनली 1866 में यहाँ पर दूसरे एक और केमिस्ट हैं जीन चार्ल्स, उनके द्वारा कहा गया कि नहीं ये नायोबियम से डिफरेंट है, ये दो अलग-अलग एलिमेंट्स हैं, और तब यहां पर सिद्ध हुआ कि Tantalum जो है ये एक अलग मेटल के तौर पर है। अब इसका नाम भी आप देखिए, जो ग्रीक माइथोलॉजिकल फिगर हैं टेंटलस, उससे इसका नाम आता है। आ, एक किंग थे बेसिकली टेंटलस, उसके नाम से लिखा गया। काफी रिच थे बट विकेड किंग थे, एंड जो कि माउंट सिप्लस इन एंटोलिया उसके अबव जस्ट रहते थे, उन्हीं के नाम से ये लिया गया है। अब फाइनल क्वेश्चन यहां पर यह है कि ये भारत के लिए कैसे लाभदायक हो सकता है। देखिए Tantalum जैसा मैंने आपको बोला कि सभी लगभग इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर के अंदर इस्तेमाल किया जाता है। इनफैक्ट जो कैपेसिटर्स होते हैं ना, बेसिकली जिसमें एनर्जी स्टोर की जाती है, इलेक्ट्रिसिटी स्टोर की जाती है, छोटे-छोटे अलग साइज में आपको देखने को मिलेंगे, मतलब छोटे से में बहुत सारा एनर्जी आप स्टोर कर सकते हो, वो कैपेसिटर्स होता है, ठीक है। अब जो कैपेसिटर्स Tantalum से बने हुए होते हैं उनमें आप बहुत ज्यादा एनर्जी स्टोर कर सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी स्टोर कर सकते हैं देन दोज कैपेसिटर जो अलग मेटल से बने हैं। तो यहां पर ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर जो जो अगर हम स्मार्टफोन की बात करें, लैपटॉप की बात करें, डिजिटल कैमरास, जो पोर्टेबल इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस होते हैं उसमें काफ़ी हद तक Tantalum का इस्तेमाल किया जा सकता है, जो कि भारत को काफ़ी लाभदायक होगा। तो इसको लेकर और ज़्यादा रिसर्च वगैरह करने की जरूरत है। लेकिन इसके साथ साथ मैं मैंने आपको पहले ही बताया कि इसका हाई मेल्टिंग पॉइंट है एंड इसी की वजह से ये प्लैटिनम के सब्सटीट्यूट के तौर पर भी इस्तेमाल किया जा सकता है। प्लैटिनम तो आप सबको पता है कितना महंगा आता है, इट्स वेरी एक्सपेंसिव प्लैटिनम। तो प्लैटिनम इस्तेमाल ना करके यहां पर हम Tantalum का भी इस्तेमाल Tantalum का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। And rare metal is also used to make components for chemical plant, nuclear power plant, aeroplanes, missile, इन सब में भी जो कंपोनेंट का इस्तेमाल होता है उसमें भी Tantalum का इस्तेमाल किया जाता है। एंड एक और इंटरेस्टिंग चीज है, जो Tantalum होता है वो हमारे बॉडी के फ्लूइड से, मतलब हमारे बॉडी के अंदर जो अलग अलग फ्लूइड हैं, मान लो चोट लग गई, ब्लड निकल गया, कुछ भी है, अलग अलग जो फ्लूइड है उससे रिएक्ट नहीं करता है। तो इसकी वजह से क्या है कि जो सर्जिकल इक्विपमेंट इक्विपमेंट हो गए, जैसे आर्टिफिशियल जॉइंट्स हो गया, ये सारी चीज़ें, इम्प्लांट्स वगैरह होते हैं ना, वो सारी चीज़ों में भी Tantalum का इस्तेमाल किया जाता है। तो आप सोचिए कितना सारा लाभदायक होगा ये भारत के लिए। अब क्वेश्चन ये है कि Sutlej River में ये कहाँ से आ गया, मतलब अचानक से Sutlej River का जो सैंड है उसमें ये कैसे देखने को मिल सकता है। देखिए इसको लेकर जो डॉक्टर सेबेस्टियन है उनका ये कहना है कि देखिए अभी चीज़ें उतनी क्लियर नहीं हैं, लेकिन मे भी हो सकता है कि जो टेक्टोनिक प्लेट्स का मूवमेंट है हिमालयन रीजन में उसकी वजह से शायद आ सकता है। आप सबको पता होगा कि जो हमारा इंडियन प्लेट है वो आपका यूरेशियन प्लेट के नीचे जा रहा है, राइट। और ये जो मूवमेंट होता है अक्सर इसकी वजह से अर्थक्वेक वगैरह आते हैं, और वहीं से आप सबको पता है कि Sutlej River भी गुजर रही है पंजाब होते हुए। तो मे बी हिमालयन रीजन में ये पाया गया होगा और वहां से ये होता है, होकर गुजरकर Sutlej River में आ रहा है। लेकिन इसके साथ साथ डॉक्टर तिवारी उनका कहना है कि जब तक पूरी इन्वेस्टिगेशन नहीं हो जाती हम एग्जैक्टली सोर्स के बारे में नहीं बता सकते, आ, मतलब कह नहीं सकते कि एग्जैक्टली क्या होगा। लेकिन इसके साथ साथ एक और चीज कही जाती है कि मान लो Sutlej River जहां पर यह पाया गया है उसके आसपास क्या कोई इंडस्ट्री है जो अपना वेस्ट वगैरह रिवर में बहा रही है, और हो सकता है मे बी Tantalum जो है वहीं पर डिपॉजिट हो रहा हो, लेकिन कोई भी Tantalum की जो इंडस्ट्री है वो आसपास भी नहीं है। मे बी हो सकता है कि शायद चाइना में यहाँ पर बहुत सारी, लगभग 80% जो Tantalum की इंडस्ट्रीज हैं वो वहाँ पर कंसंट्रेटेड हैं। सॉरी सॉरी 80% इंडस्ट्री नहीं, बेसिकली Sutlej River का जो कैचमेंट एरिया है उसका 80% वहीं पर है। तो मे भी हो सकता है कि चाइना से वो बहते बहते धीरे धीरे टेक्टोनिक शिफ्ट की वजह से मे बी Sutlej River में ये एंटर कर रहा होगा। तो देखते हैं आगे क्या होता है। लेकिन फाइनली कंक्लूजन यही निकलता है कि जो Punjab mining and geology department के डायरेक्टर हैं उनका कहना है कि ये डिस्कवरी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है और हम इसको लेकर एक डिटेल स्टडी करेंगे कि एग्जैक्टली इसके अंदर क्वांटिटी कितनी है, क्या ये फीजिबल है कि नहीं। तो बहुत सारी चीज़ें होंगी। अभी तो बोला जा रहा है कि लगभग 125 लोकेशन से इसका रिवर सैंपल्स लिया जाए ताकि हम फर्दर इसके ऊपर जांच कर सकें। तो I hope कि आपको इस वीडियो के माध्यम से इस Rare Metal के बारे में समझ में आया होगा। एंड जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हैं कि इनमें से कौन सा जो मेटल है वो सबसे ज्यादा अबंडेंट है? ठीक है, सबसे ज्यादा अबंडेंट वाला आपको मेटल बताना है हमारे अर्थ के क्रस्ट में। ठीक है, इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, यूपीएससी की तैयारी हो और स्पेशली अब जो आईबी का जो पूरा नोटिफिकेशन आया है, इसके लिए पास, इसके लिए आपके पास बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। You can utilize that and just use this code ANKITLIVE to get maximum discount on any batches of StudyIQ. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।